अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम बनाएंगे anjeer ka meetha। ये anjeer ka meetha चंद चीज़ों से ही बनाया जाता है, बहुत मज़े का होता है और बनाने में बहुत ही आसान है। ढाई सौ ग्राम anjeer लें, इसको धोकर साफ़ कपड़े से पोंछ लें। पोंछ कर थोड़ी देर के लिए फ़ैन के नीचे रख दें और बीच में से दो कट लगा लें। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में एक कप से थोड़ी कम चीनी डालें, आधा कप पानी डालें। अब हम इसकी चाशनी बनाएंगे। चीनी घुलना शुरू हो चुकी है। अब इसमें वन पिंच फूड कलर डालें। आप चाहे तो कलर डाल सकते हो, वरना स्किप कर सकते हो, क्योंकि कलर से बहुत खूबसूरत मीठा लगेगा ये। अब हम कलर डालने के बाद चाशनी अच्छी तरह से घुल चुकी है और हमने थोड़ा सा कलर डाल लिया है और इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। चीनी अच्छी तरह से घुल चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे anjeer। Anjeer डालकर चाशनी में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। Anjeer को मिक्स करने के बाद 10 मिनट इसी तरह से हम पकाएंगे मीडियम गैस पर। जो भी anjeer का पानी रिलीज़ होगा वो अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए, इसलिए हम 10 मिनट इसी तरह से पकाएंगे। चाशनी में anjeer अच्छी तरह से पकना शुरू हो चुके हैं। बीच में एक दो बार आहिस्ते से चम्मच चलाएं। इसी तरह से हमने 10 मिनट पका लिए। अब 10 मिनट धीमी आंच पर हम ढककर पकाएंगे, तब तक हमारी चाशनी गाढ़ी ना हो जाए। चाशनी को इतनी गाढ़ी करें कि जैसी शहद की जैसी हो जाए। आप देख सकते हो हमारी चाशनी तो गाढ़ी हो चुकी है, मगर जैसा शहद होता है उसी तरह से अभी गाढ़ी नहीं हुई है। हमारे anjeer भी अच्छी तरह से पक चुके हैं और आप देख सकते हो गल भी चुके हैं। बस अब 5 मिनट हम इसी तरह से पकाएंगे। अब 5 मिनट ढककर पकाएंगे ताकि चाशनी एकदम थिक सी हो जाए।
पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो हमारी चाशनी बिल्कुल शहद की तरह थिक हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेश कुटी हुई हरी इलायची। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो। हमारा anjeer ka meetha बिल्कुल तैयार हो चुका है। मैं आपको एक सर्विंग प्लेट में निकाल कर बताऊंगी। आप देख सकते हो हमारा anjeer ka meetha कितना मज़ेदार बना है। आप गार्निशिंग के लिए ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो, मैंने इसमें नहीं डाला है। anjeer ke meethe की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। नए वीडियो के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हो। अल्लाह हाफिज़।